हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है राधा का घर। यहाँ अभी सुबह हो रही है, यहाँ पर अभी सब सो रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि आगे की कहानी में क्या होता है। हाँ, लगता है सुबह हो गई है। चलो अब मैं जल्दी से उठ जाती हूँ। अरे श्याम तो अभी सो रहा है, चलो अच्छा है सोने देती हूँ। <laughs> श्याम के पापा को देखो कितने अच्छे से सो रहे हैं। चलो एक काम करती हूँ, श्याम को उठाकर उनके पास ही सुला देती हूँ, वहाँ पे अच्छे से सो जाएगा। यहाँ राधा श्याम को उठाकर श्याम के पापा के पास सुलाने ले जाने लगती है। अरे कहीं श्याम जाग न जाए, धीरे धीरे लेकर जाती हूँ। मेरा प्यारा बच्चा कितने अच्छे से सो रहा है, कितना मासूम दिख रहा है। चलो बेटा सो जाओ अपने पापा के पास अच्छे से। चलो जाती हूँ, गैया को चारा भी दे देती हूँ, कैसे चिल्ला रही है। हाँ हाँ माधुरी आ रही हूँ, रुको। लगता है गैया बहुत ही ज़्यादा भूखी है। रुको माधुरी, मैं तुम्हें अभी ताज़ा ताज़ा चारा देती हूँ, फिर अच्छे से खाना। यहाँ राधा गैया को चारा देने जाने लगती है। ये लो गैया, खाओ अच्छे से और अच्छे से दूध दो। <laughs> चलो गैया को तो चारा दे दिया मैंने, अब जाकर टॉयलेट में फ्रेश हो जाती हूँ, वरना अभी श्याम के पापा जाग जाएंगे तो टाइम भी नहीं मिलेगा मुझे। अरे वाह, बाल्टी में तो पहले से ही पानी रखा हुआ है, चलो इसे ही ले जाकर इस्तेमाल करती हूँ। और यहाँ राधा जा रही है फ्रेश होने के लिए। चलो मैं जाती हूँ जल्दी से, श्याम के पापा के भी जागने का समय हो गया है। अरे मैं श्याम के पापा को कितना बोल रही हूँ कि दरवाज़ा लगा दीजिए, लेकिन वो लगवा ही नहीं रहे हैं। कोई बात नहीं, चलो अभी पर्दा लगा के ही काम कर लेती हूँ। यहाँ राधा फ्रेश होने लगती है। चलो अब जाती हूँ, श्याम के पापा को भी जगा देती हूँ जल्दी से, उनको तो अभी खेत भी जाना है। श्याम के पापा, श्याम के पापा उठ जाइए, सुबह हो गई है। चलिए उठ जाइए, आपको अभी खेत भी जाना है, उठकर नहा लीजिए, फ्रेश हो जाइए।
अरे उठ जाइए ना शाम के पापा, ये तो हिलने का नाम ही नहीं ले रहे हैं।
हाँ, अरे हाँ राधा उठ रहा हूँ, रुको रुको। यहाँ श्याम के पापा उठने लगते हैं। हाँ उठ जाइए।
अरे राधा, बाथरूम में पानी है क्या? तुमने मुझे जगा दिया, बहुत ही जोर से प्रेशर आ गया है मुझे। चलो उठता हूँ जल्दी से।
<laughs> हाँ श्याम के पापा बहुत ही पानी है बाथरूम में, आप जाइए। चलो मैं जाकर जल्दी से झाड़ू मार लेती हूँ।
चलो मैं जाता हूँ, जल्दी से फ्रेश हो जाता हूँ, बहुत ही जोर की आई है मुझे। ये राधा भी ना जब जगा देती है तभी ऐसा होता है। अरे हाँ, यहाँ पर तो अभी दरवाज़ा भी लगवाना है।
चलो भाई अब जाती हूँ, पूरे घर का काम करती हूँ धीरे धीरे, पहले झाड़ू मार लेती हूँ। अरे मैंने झाड़ू कहाँ पर रखा है? हाँ ये रही, मिल गई। चलो अब झाड़ू मारना शुरू करती हूँ। यहाँ राधा आंगन में झाड़ू मारने लगती है। चलो जाती हूँ, गैया के पास भी झाड़ू मार देती हूँ, कितना कचरा हो रखा है।
और राधा अच्छे से पूरा घर साफ करने लगती है।
अरे वाह, ऐसा लग रहा है सालों का बोझ हल्का हो गया। <laughs> चलो जाता हूँ जल्दी से। अच्छा राधा, मैं अभी नहाने जा रहा हूँ, तो तुम मेरे कपड़े लाकर दे दो मुझे।
हाँ हाँ श्याम के पापा, आप जाकर नहाइए, मैं अभी लेकर आती हूँ आपके कपड़े।
अच्छा ठीक है, जब तक मैं जाकर पानी निकाल लेता हूँ नहाने के लिए। चलो मैं नहाना शुरू करता हूँ। अरे आज तो सुबह सुबह बहुत ही ज़्यादा ठंडी है, चलो नहाता हूँ मैं।
यहाँ श्याम के पापा नहाने जा रहे हैं।
अच्छा राधा, जल्दी से तौलिया और कपड़े लाकर दे दो मुझे। अरे पानी भी लगता है बहुत ही ज़्यादा ठंडा है, चलो नहाता हूँ। अरे पानी तो बहुत ही ज़्यादा ठंडा है। अरे आज तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ गया। इतनी गर्मियों में ठंडे पानी से नहाने का तो मज़ा ही कुछ और है। हाँ अरे राधा, जल्दी से मेरे कपड़े ले आओ, मेरा नहाना होने ही वाला है। चलो मैं शैम्पू लगा लेता हूँ बालों में, बाल तो मेरे बहुत ही शाइनी हो जाएंगे। अरे वाह, इस शैम्पू की खुशबू तो बहुत ही अच्छी है, चलो लगाता हूँ। अरे ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए, गाना आए या ना आए गाना चाहिए। अरे बाप रे, ये तो मेरे आंखों में लग रही है बहुत ही जोर से, चलो धुलता हूँ जल्दी से।
अरे लगता है श्याम के पापा बहुत ही मज़े से नहा रहे हैं। <laughs> चलो कपड़े निकाल देती हूँ। यहाँ राधा कबाट में से कपड़े निकालने लगती है।
अरे मेरे आंखों में तो बहुत ही ज़्यादा शैम्पू लग गया था, चलो अच्छा है अब धुल गया। हाँ हाँ बहुत ही अच्छा लग रहा है ठंडे पानी से नहाकर।
यहाँ श्याम के पापा का नहाना हो जाता है।
अरे भाई राधा, कहाँ पर रह गई तुम, जल्दी से लेकर आओ मेरे कपड़े।
अरे हाँ हाँ श्याम के पापा, ला ही रही हूँ, ये लीजिए आपके कपड़े।
हाँ हाँ लाओ दो राधा, तुम्हारा बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया। अच्छा तो मैं जाता हूँ, जल्दी से कपड़े बदल कर आ जाता हूँ।
श्याम के पापा कपड़े बदलने के लिए जाने लगते हैं। अरे लगता है श्याम जाग गया, रो रहा है, चलो जाकर देखती हूँ जल्दी से। हाँ हाँ बेटा, मैं आ रही हूँ। अरे मेरे प्यारे बेटे, क्या हुआ तुम्हें, भूख लगी है क्या? अच्छा रुको, मैं अभी तुम्हें दूध गर्मा कर ला कर देती हूँ।
मेरा प्यारा श्याम, चलो यहीं पर लेट जाओ अच्छे से, मैं अभी ला कर देती हूँ।
तभी वहाँ पर रोते रोते सोनम आ जाती है। अब मैं घर नहीं जाऊंगी, मम्मी ने मुझे बहुत ही जोर से मारा है, मम्मी बहुत ही ज़्यादा बोली है। और यहाँ सोनम जाकर खटिए पर बैठ जाती है। अरे सोनम बेटा, क्या हो गया, तुम क्यों रो रही हो इतना सुबह सुबह, आखिर क्या हुआ है बताओ मुझे। अरे राधा आंटी, मैंने बस उनसे एक चॉकलेट मांगी, इतने पर उन्होंने मुझे बहुत ही जोर से मारा, मैं उनसे कभी भी बात नहीं करूँगी। अरे सोनम बेटा, सुबह सुबह चॉकलेट नहीं खाते हैं, आखिर तुम इतने सुबह अपने मम्मी पापा से चॉकलेट मांगोगी तो वो डांटेंगे ही ना। हमें तो सुबह सुबह अच्छी अच्छी चीज़ें खानी चाहिए, जैसे सेब, केला, दूध। और तुमको तो पता है चॉकलेट से दांत खराब हो जाते हैं, उसके अंदर कीड़े पड़ जाते हैं। चलो अब जल्दी से रोना बंद करो, मैं अभी शाम के पापा से अच्छे अच्छे फल मंगवाती हूँ, फिर बैठकर खाना, ठीक है ना? रुको मैं अभी आती हूँ।
राधा आंटी कितनी अच्छी है, मम्मी भी तो मुझे ऐसे ही समझा सकती थी। अरे श्याम तुम क्यों हंस रहे हो? तुम मेरे ऊपर ही हंस रहे हो ना? अरे राधा आंटी देखिए ना, श्याम मेरे ऊपर हंस रहा है। तुम मेरे ऊपर कैसे हंस सकते हो? तुम तो बहुत ही ज्यादा बुरे हो। अब मैं तुम्हें कभी भी नहीं खिलाऊंगी, जाओ। अच्छा श्याम के पापा जरा एक काम कीजिए ना, यहीं पास से जाकर थोड़ा फल फ्रूट ले आइए। देखिए ना सोनम बहुत ही ज़्यादा रो रही है।
अच्छा हाँ राधा रुको, मैं अभी लेकर आता हूँ, इसमें भी कोई बोलने की बात है।
और यहाँ श्याम के पापा फल लेने के लिए जाने लगते हैं। चलो अच्छा है श्याम के पापा चले गए। तभी वहाँ सोनम को ढूंढते ढूंढते चंदा भी आ जाती है। राधा ओ राधा कहाँ पर हो तुम? सोनम आई है क्या यहाँ पर? हाँ मुझे तो पक्का ही पता था कि सोनम यहीं पे आई होगी, देखो कैसे बैठी है यहाँ पर। अरे दीदी आपने सोनम को इतना क्यों मारा, बेचारी कितना ज़्यादा रो रही थी। हाँ हाँ मुझे तो पता है ये लड़की ने तुमको बढ़ा चढ़ा कर ही बोला होगा, ज़्यादा नहीं मारा मैंने, ये तो बस ऐसे ही रोने लगी। ये लड़की बहुत ही ज़्यादा बिगड़ गई है, मेरे हाथों से तो निकलते ही जा रही है, अब इसको मार के ही सुधारना पड़ेगा। अब तुम ही बताओ, इतने सुबह सुबह कोई चॉकलेट मांगता है क्या? हाँ दीदी वो तो है, लेकिन आपको प्यार से समझा देना चाहिए था, ऐसे मारना नहीं चाहिए था। अरे हाँ राधा, बाद में मुझे भी यही लगा, इसीलिए तो मैं आई हूँ ये लड़की को ढूंढते ढूंढते यहाँ पर। अरे मम्मी आप क्यों आई हैं यहाँ पर, जाइए, मैं आपसे कभी भी बात नहीं करूँगी। दोस्तों हमारे ऐसे ही नए और मज़ेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Thank you.